राम राम, प्रेम से बोलो जय श्री राम, जय श्री कृष्ण, हर हर महादेव। आज का हमारा विषय है कि राधा और कृष्ण की अमर प्रेम कहानी आप जानते हैं, लेकिन ये अमर प्रेम कहानी सौ साल शताब्दियों तक विरह में रही, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण और राधा का प्रेम आपने देखा, राधा अष्टमी आपने मनाई, कृष्ण जन्माष्टमी आपने मनाई, लेकिन राधा और कृष्ण का विवाह नहीं हुआ और वो अलग-अलग रहे काफी लंबे समय तक, सौ वर्ष तक। इसके पीछे की वजह आज इस पूरे वीडियो में हम आपको बताने की पूरी कोशिश करेंगे। जो पहली बार shri gopal seva samiti YouTube channel पर वीडियो देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि अपडेट आपको मिल सके, क्योंकि राधा और कृष्ण की जो प्रेम कहानी है वो सदियों तक चली आ रही है और आपके मन में भी ये सवाल आता होगा कि राधा और कृष्ण का विवाह क्यों नहीं हुआ। एक ऐसा प्रेम जिसमें किसी ने कृष्ण भक्ति की राह देखी तो किसी ने इस कहानी को विरह का गीत समझकर गाया। कृष्ण और राधा का प्रेम जितना चंचल और निर्मल रहा उतना ही जटिल और निर्मम भी रहा। सदियों से भले ही कृष्ण के साथ राधा का नाम लिया जाता है, आज भी राधा का नाम पहले लेते हैं और भगवान कृष्ण का नाम बाद में लेते हैं, लेकिन प्रेम की ये कहानी कभी पूरी नहीं हो पाई। इसके पीछे की वजह जानना अति आवश्यक है। ये सवाल आपके मन में भी है कि राधा और कृष्ण का प्रेम कभी शादी के बंधन में क्यों नहीं बंध पाया। जिस शिद्दत से कृष्ण और राधा ने एक दूसरे को चाहा, वो रिश्ता विवाह तक क्यों नहीं पहुंचा? क्यों संसार की सबसे बड़ी प्रेम कहानी विरह का एक गाना बनकर रह गई? क्या वजह है कि राधा से सच्चे प्रेम के बावजूद भगवान श्री कृष्ण ने रुक्मणी को अपना जीवन साथी चुना? उसकी कुल आठ पत्नियां हैं, जो कि हमें आठ पत्नियों के बारे में पता है, लेकिन उनमें राधा का नाम नहीं है। इतना ही नहीं, कृष्ण के साथ तमाम पुराणों में राधा का नाम नहीं मिलता। राधा भगवत गीता से महाभारत तक किसी भी जगह राधा का नाम नहीं है। राधा का अंतिम समय कहाँ बीता और किन हालात में राधा के जीवन के अंतिम क्षण राधा ने बिताए। जिस राधा को कृष्ण की परछाई समझा जाता था, उसका क्या हुआ, ये सब एक रहस्य बना हुआ है। राधा का नाम भगवत गीता से लेकर महाभारत तक आपने नहीं पढ़ा होगा। राधा के बिना जिस कृष्ण को अधूरा माना गया, उनकी कथाओं में राधा का नाम तक नहीं है। इस रहस्य को समझने के लिए उनके धरती पर उतरने की वजह को भी जानना होगा। ऐसा माना जाता है कि राधा धरती पर कृष्ण की इच्छा से नहीं आई। राधा धरती पर कृष्ण की इच्छा से नहीं आई। भादों के महीने में शुक्ल पक्ष की अष्टमी के अनुराधा नक्षत्र में रावल गांव के एक मंदिर में राधा ने जन्म लिया था। यह दिन राधा अष्टमी के नाम से मनाया जाता है। कहते हैं कि जन्म के ग्यारह महीनों तक राधा ने अपनी आंखें नहीं खोली। कुछ दिन बाद वो बरसाने चली गईं, जहां पर आज भी राधा रानी का महल मौजूद है। राधा और कृष्ण की पहली मुलाकात भंडीर वन में हुई थी। नंद बाबा यहाँ पर गाय चराते हुए कान्हा को गोद में लेकर पहुंचे थे। कृष्ण की लीलाओं ने राधा के मन में ऐसी छाप छोड़ी कि राधा का तन मन श्याम रंग में रंग गया। कृष्ण राधा की नजरों से ओझल क्या हो जाते, वो बेचैन हो जाती थी। वो राधा के लिए उस प्राण वायु की तरह थे जिसके बिना जीवन की कल्पना करना मुश्किल है। अब देखिए, यहां पर सुदामा ने एक श्राप दिया था राधा को। कहते हैं कि राधा को कृष्ण से विरह का श्राप किसी और ने नहीं बल्कि भगवान श्री कृष्ण के प्रिय मित्र सुदामा ने दिया। सुदामा के इस श्राप के चलते ही ग्यारह साल की उम्र में कृष्ण को वृंदावन छोड़कर मथुरा जाना पड़ा। श्री कृष्ण और राधा गोलोक एक साथ निवास करते थे। एक बार राधा की अनुपस्थिति में कृष्ण विरजा नामक नाम की एक गोपिका से विहार कर रहे थे। तभी वहां राधा आ पहुंची और उन्होंने कृष्ण और विरजा को अपमानित किया। इसके बाद राधा ने विरजा को धरती पर दरिद्र ब्राह्मण होकर दुख भोगने का श्राप दे दिया। वहां मौजूद सुदामा ये बर्दाश्त नहीं कर पाए और उन्होंने उसी वक्त राधा को कृष्ण से वर्षों तक विरह का श्राप दे दिया। सौ साल बाद जब वे लौटे तब बाल रूप में राधा कृष्ण ने यशोदा के घर में प्रवेश किया।
वहां रहे और बाद में सबको मोक्ष देकर खुद भी गौ लोक लौट गए। अब आगे देखिए, भगवान श्री कृष्ण ने फिर राधा से विवाह क्यों नहीं किया? कृष्ण की होकर भी उनकी न हो पाने का मलाल राधा को हमेशा रहा। अंतिम समय में जब राधा ने खुद को अपनी अर्धांगिनी न बनाने का कारण जब भगवान श्री कृष्ण से पूछा तो कृष्ण वहां से बिना कुछ कहे चल पड़े और राधा क्रोधित हो गई और चिल्लाकर ये सवाल दोबारा किया तो राधा के क्रोध को देखकर कृष्ण मुड़े तो राधा भी हैरान रह गई। अब जब भगवान श्री कृष्ण मुड़े तो राधा ने क्या देखा, ये जानना बहुत ही जरूरी है। कृष्ण राधा जब वहां पर वार्तालाप कर रहे थे, राधा कृष्ण से पूछ रही थी तो भगवान कृष्ण ने कुछ जवाब नहीं दिया, वो सीधे चल पड़े। लेकिन राधा के दोबारा पूछने पर जब कृष्ण मुड़े, कृष्ण पलटे, कृष्ण ने पीछे मुड़ के देखा तो राधा चौंक गई, क्योंकि राधा ने देखा कि कृष्ण राधा के रूप में थे। राधा समझ गई कि वो भी कृष्ण हैं और कृष्ण ही राधा है, राधा ही कृष्ण है और कृष्ण ही राधा है, दोनों में कोई फर्क नहीं। राधा कृष्ण की न होकर आज भी उनके साथ पूजनीय है। राधा कृष्ण की प्रेम कहानी अधूरी होकर भी अमर है, क्योंकि राधा है तो कृष्ण है और कृष्ण है तो राधा है। ये भगवान श्री कृष्ण ने राधा को संदेश दिया कि तुम हो तो मैं हूं और मैं हूं तो तुम हो। तो ये थी राधा और कृष्ण की प्रेम कहानी और उनके विवाह न करने की वजह और उनके अलग-अलग रहने की वजह जो हमने आपको बताई। ये कहानी आपको भगवान राधे कृष्ण की अच्छी लगी हो तो प्रेम से और जोर से आप बोलिए राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण। और ये कहानी, ये वीडियो सभी को आप शेयर करें। फिर आते हैं इस तरह की धार्मिक कहानी जो भगवान के अनन्य भक्तों की भक्ति से भरी हुई कहानी, भगवान और भक्त की प्रेम कहानी। तो ये कहानी आप तक हमने पहुंचाई, आप सभी तक पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है। और कमेंट्स में लिखें राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण।